Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसे मैं विभिन्न प्रकार की शंकाओं से, असमंजस से भरा हुआ था, वैसे ही आपके दिमाग में भी तरह-तरह की शंकाएँ उठ रही होंगी कि आखिर शिक्षक डायरी कब भरें, कब ना भरें। तरह-तरह के समाचार आपको प्राप्त हो रहे होंगे। पूरे मार्च में क्या होगा, बच्चों को अगली कक्षा में प्रमोट कब करें, एक अप्रैल से क्या करना है, सामान्य कक्षाएँ कब से चलेंगी, सब दिवसीय कैंपेन प्रेरणा ज्ञानोत्सव कब खत्म होगा। दोस्तों, इस तरह की समस्याएँ, इस तरह की परेशानियाँ, इस तरह की जो है शंकाएँ आपके मन में भी चल रही होंगी, जैसा कि मेरे मन में चल रही थी। लेकिन दोस्तों, आज हमारे विद्यालय में प्रेरणा ज्ञानोत्सव कार्यक्रम के तहत जो हम लोगों ने शिक्षा चौपाल लगाया था, उसमें हमारे एसआरजी महोदय आए थे और मैंने उनसे इन सारे प्रश्नों के बारे में जानकारी चाहा, तो उन्होंने जो क्लियर किया वो मैं आपके साथ साझा करना चाह रहा हूं, ताकि आपको भी इन बातें, ये बातें क्लियर हो जाएं और आपके मन से डाउट हट जाएं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि पूरे मार्च में क्या होगा। यानी आज फर्स्ट मार्च है, तो 31 मार्च तक बीच में आपको क्या करना है। तो दोस्तों, आप सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि आज से प्राइमरी की कक्षाएं प्रारंभ हुई हैं और जो टाइम टेबल बना है, जो समय सारणी है शासन की तरफ से प्रदान की गई है कि बच्चे कब आएंगे कब नहीं आएंगे, उसके अनुसार अगर आप देखेंगे कि कोई भी कक्षा किसी सप्ताह में सिर्फ दो दिन उसे मिल रहे हैं और दो दिन, दो दिन मिल रहे हैं और 50% बच्चे ही आएंगे, तो इसका मतलब यह है कि एक सप्ताह में एक बच्चे को विद्यालय से सिर्फ एक दिन मिल रहे हैं। अर्थात कोई भी पर्टिकुलर बच्चा एक सप्ताह में सिर्फ एक दिन विद्यालय आएगा। तो ऐसे पूरे मार्च भर में वह कितने दिन विद्यालय आएगा? ज्यादा से ज्यादा चार सप्ताह, चार सत्ते अट्ठाईस, यानी चार बार विद्यालय आएगा। यानी कक्षा एक से पांच तक का प्रत्येक बच्चा पूरे मार्च महीने में सिर्फ चार दिन विद्यालय आएगा। तो इन चार दिन कार्यक्रम में हम क्या करें? तो दोस्तों, सबसे मेन जरूरी बात यह है कि आप पूरे मार्च में सिर्फ शून्य सप्ताह के तहत, शून्य सप्ताह के तहत जो आपको कार्य योजना दी गई है उसी को आपको संपादित करना है। पूरे मार्च के महीने में शून्य सप्ताह की कार्य योजना चलेगी, साथ में बेस लाइन आकलन, जैसे जैसे आपके पास बच्चे आते जाएँगे, पूरे मार्च भर में कम से कम प्रत्येक बच्चा आपके पास तो आएगा ही। तो जितना संभव हो पाए बच्चों का आप बेसलाइन आकलन कर लेंगे। बेसलाइन आकलन के लिए गणित और हिंदी दोनों का जो है टूल आपको प्रदान कर दिया गया है, तो आप उससे गणित जो है बेसलाइन आकलन कर लेंगे। तो आपकी जो है एक समस्या का समाधान, एक शंका का समाधान हो गया कि हमें मार्च में क्या करना है। तो मार्च में दोस्तों शून्य सप्ताह की कार्य योजना चलाना है, साथ में बच्चों का बेसलाइन आकलन करना है। अगर आपने किसी बच्चे का बेसलाइन आकलन मार्च में नहीं कर पाए हैं तो आप उसे अप्रैल के फ़र्स्ट वीक तक में आप कर सकते हैं। अप्रैल के फ़र्स्ट वीक में भी आप उसका बेसलाइन आकलन कर सकते हैं। अब दूसरा प्रश्न यह आता है दोस्तों कि बच्चों को अगली कक्षा में प्रमोट कब करें। तो दोस्तों हमारा जो सेशन है एक अप्रैल से शुरू होता है, तो निश्चित रूप से जो है बच्चों को आप रजिस्टर में, स्कॉलर रजिस्टर में, अभिलेखों में बच्चे को एक अप्रैल को अगली कक्षा में प्रमोट कर देंगे। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है दोस्तों कि बच्चे रजिस्टर में तो प्रमोट हो जाएँगे, लेकिन अभी जो है वह अपनी पिछली कक्षा के अनुसार ही उनका शिक्षण कार्यक्रम होगा। आपको पता है कि एक अप्रैल से आपको समृद्धि कार्यक्रम के तहत जो आठ सप्ताह की कार्य योजना दी गई है उसको आपको संपादित करना है। तो उस आठ सप्ताह की कार्य योजना को आप संपादित करेंगे उन्हीं बच्चों के साथ, लेकिन पिछली कक्षा के अनुसार। कहने का मतलब यह है कि अगर मैं कक्षा पांच की बात करूँ तो एक अप्रैल को कक्षा पांच का जो बच्चा है वो प्रमोट होकर छह में पहुँच जाएगा, लेकिन अभी उसे हमें कक्षा छह में नहीं भेजना है। कब भेजना होगा उसके बारे में बताऊँगा मैं आपको। कक्षा चार का बच्चा कक्षा पांच में प्रमोट तो हो जाएगा, लेकिन अभी उसको पांच में नहीं भेजना है। तीन का बच्चा चार में प्रमोट हो जाएगा, दो का बच्चा तीन में हो जाएगा, एक का बच्चा दो में प्रमोट हो जाएगा। आप रजिस्टर में प्रमोट कर दीजिए, लेकिन अभी उसका जो शिक्षण कार्य है वो पिछली क्लास के अनुसार ही होगा। अर्थात हमें पांच के बच्चों को पांच के हिसाब से रखना है, चार को चार के हिसाब से। जो जो अभी जिस क्लास में बच्चा है उसको एक अप्रैल के बाद भी उसी क्लास में रख करके आपको पढ़ाना है। रजिस्टर में तो आप प्रमोट कर देंगे, लेकिन वो बच्चा अभी कहीं जाएगा नहीं, किसी दूसरी क्लास में नहीं जाएगा, वो अपनी उसी क्लास में रहेगा जिसमें अभी वह है। तो अब आप कहेंगे कि आखिर वो बच्चा अगली क्लास में कब जाएगा? तो दोस्तों वह बच्चा अगली क्लास में जाएगा एक अगस्त को।
ध्यान दीजिएगा हमारी बात को। वह बच्चा अगली कक्षा में जाएगा एक अगस्त को, अर्थात पाँच वाला एक अगस्त को छह में चला जाएगा, चार वाला पाँच में चला जाएगा, तीन वाला चार में चला जाएगा, दो वाला तीन में चला जाएगा और एक वाला बच्चा दो में चला जाएगा। अर्थात उसका क्लास ट्रांसफर आप करेंगे एक अगस्त को, लेकिन रजिस्टर में आप एक अप्रैल को ही प्रमोट कर लेंगे। तो हमारी इस बात पर आप विशेष ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ठीक है? बिल्कुल आपका कंफ्यूजन क्लियर होना चाहिए। एक अप्रैल को आप बच्चे का जो है प्रमोशन कर देंगे रजिस्टर में, लेकिन बच्चे को अभी अपनी उसी कक्षा में बैठाना है जिस कक्षा में वह अभी है, और उसी कक्षा में बैठ करके ध्यान आकर्षण कार्यक्रम जो समृद्ध कार्यक्रम है, समृद्ध कार्यक्रम के तहत पूरा जो है आपका अप्रैल, मई और जुलाई, इन तीन महीनों में जो आठ सप्ताह की कार्य योजना है उसको आपको उसी कक्षा में बैठाकर बच्चे को संपादित कराना है। ठीक है दोस्तों, अब क्वेश्चन ये है कि सामान्य कक्षाएँ कब से चलेंगी? तो दोस्तों सामान्य कक्षाएँ एक अगस्त से चलेंगी। जो आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका आपको प्राप्त हुई है उसके तहत जो कक्षाएँ चलनी है, जो फरवरी मार्च तक की कक्षाएँ चलेंगी, वो आपकी एक अगस्त से सामान्य कक्षाएँ चलेंगी। तो अब क्वेश्चन आता है दोस्तों कि आखिर हम शिक्षक डायरी कब से भरें? तो दोस्तों शिक्षक डायरी भी आप एक अगस्त से भरेंगे। सारे कंफ्यूजन दूर कर लीजिए, आपको एक अप्रैल से शिक्षक डायरी भरने की जरूरत नहीं है। एसआरजी महोदय ने बताया कि एक अप्रैल से आप चाहें तो एक अलग से रजिस्टर बना लें, उसमें आप अपनी कार्य योजना बना सकते हैं। लेकिन जो आपको शिक्षक डायरी भरनी है वो आपको भरनी है एक अगस्त से, उसी के अनुसार उसमें पेज भी दिए गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि शिक्षक डायरी कब से भरनी है। ध्यान दीजिएगा, शिक्षक डायरी भरना है एक अगस्त से। अब ये क्वेश्चन है कि सौ दिवसीय कैंपेन कब खत्म होगा? तो दोस्तों ये जो सौ दिवसीय कैंपेन है ये चलता ही रहेगा, और ये कब तक चलता रहेगा? ये जब तक इसके सौ दिन पूर्ण नहीं हो जाएँगे। आज से प्रारंभ हो गया है और आप मान के चलिए कि इसको जुलाई तक जाना है। ठीक है, एक अगस्त से जो है आपकी जब सामान्य कक्षाएँ चलने लगेंगी तो आपका सौ दिवसीय कैंपेन जो है ये अपने आप खत्म हो जाएगा। तो अब आपको इन सारे प्रश्नों के उत्तर दोस्तों मिल गए होंगे कि पूरे मार्च में क्या होगा। पूरे मार्च में एक तो ये आपका सौ दिवसीय जो कैंपेन है ये आपका चलता रहेगा, इसमें आपको चौपाल लगाना है, अभिभावकों को प्रेरित करना है, अभिभावकों को जागरूक करना है। ठीक है, इस सौ दिवसीय कैंपेन में मिशन प्रेरणा, बहुत सारी योजनाएँ, बहुत सारे कार्यक्रम हैं, आदेश आपके पास होगा, वो होगा। साथ में पूरे मार्च में बच्चों के साथ शून्य सप्ताह की कार्य योजना चलाई जाएगी। बच्चों को अगली कक्षा में प्रमोट करेंगे एक अप्रैल को रजिस्टर में, लेकिन एक अगस्त को उसे हम दूसरी कक्षाओं में भेजेंगे। उसका असली प्रमोशन एक अगस्त को माना जाएगा, लेकिन रिटर्न में, अभिलेखों में उसका प्रमोशन आपको एक अप्रैल को कर देना है, लेकिन शिक्षण कार्य के लिए उसका जो प्रमोशन होगा वो एक अगस्त को होगा। एक अप्रैल से क्या करना है? एक अप्रैल से आपको समृद्धि कार्यक्रम के तहत आपको आठ सप्ताह की कार्य योजना को संपादित करना है। सामान्य कक्षाएं कब से चलेंगी? सामान्य कक्षाएं एक अगस्त से चलेंगी। सौ दिवसीय कैंपेन कब खत्म होगा? सौ दिवसीय कैंपेन आप ये मान के चलिए कि एक अगस्त के पहले ये खत्म हो जाएगा, जब भी सौ दिवस इसके पूरे हो जाएंगे। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको ये सारी चीजें जो है क्लियर हो गई होंगी। शिक्षक डायरी कब से भरेंगे? शिक्षक डायरी एक अगस्त से भरेंगे। उसके पहले के जो भी कार्यक्रम हैं उन्हें आप चाहें तो एक रजिस्टर बना लें, आप उसमें जो है नोट कर सकते हैं, लेकिन आप शिक्षक डायरी को एक अगस्त से भरेंगे। उसी के अनुरूप उसमें पेजेस दिए गए हैं। सामान्य कक्षाएं जब आपकी चलने लगेंगी तब आप जो है वहां पर शिक्षक डायरी का प्रयोग करेंगे। उसके पहले जो आपका ध्यान आकर्षण शिविर है, फाउंडेशन लर्निंग शिविर है, उसको आपको शिक्षक डायरी में भरकर दिखाना नहीं है, उसे आप चाहें तो एक रजिस्टर में बना लें। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही जानकारियां लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।